नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का eKnowledge Time में। दोस्तों, Astronomers यानी कि खगोलविदों ने रिकॉर्ड ब्रेकिंग सबसे छोटे ब्लैक होल्स की खोज की है जो हमारे गैलेक्सी में है। इस ब्लैक होल का नाम दिया गया है Unicorn. यह अब तक के ज्ञात ब्लैक होल्स में से हमसे सबसे नज़दीक में स्थित ब्लैक होल हैं, जो पृथ्वी से केवल 1500 लाइट ईयर दूर हैं। तो आइए जानते हैं इस सबसे छोटे ब्लैक होल्स के बारे में। तो दोस्तों, इस रिकॉर्ड ब्रेकिंग ब्लैक होल यानी कि Unicorn को खोजने का कारनामा किया है Ohio State University के वैज्ञानिकों ने। इसके द्रव्यमान की बात करें तो इसका द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना ज़्यादा है, जो कि एक ब्लैक होल के लिए काफ़ी ज़्यादा कम है, इसलिए इसको सबसे छोटा ब्लैक होल कहा जा रहा है। और इसकी जो स्थिति है वो है मोनोसेरस कॉन्स्टलेशन में। वैसे तो आमतौर पर ब्लैक होल दिखाई नहीं देते हैं क्योंकि इनकी ग्रेविटी बहुत ज़्यादा होती है और ये हर चीज़ को एब्जॉर्ब कर लेती हैं, चाहे वो कोई पार्टिकल्स हो या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जैसे लाइट। मतलब ये इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं कि इनकी ग्रेविटी से कोई बच नहीं सकता। तो अब यह सवाल आता है कि जब यह दिखाई नहीं देता है तो इसको डिस्कवर्ड कैसे किया गया। तो देखिए, यहाँ पर ओहियो यूनिवर्सिटी और नासा ने एक विशाल काय तारे का अध्ययन करने के लिए टेलीस्कोप और अन्य माध्यम से बहुत सारे डेटा कलेक्ट किए थे, लेकिन इसको एनालाइज नहीं किया गया था। Ohio State University के रिसर्चर ने जब इसको एनालाइज किया तो एक ऐसी चीज़ देखा जो विशालकाय तारे के साथ ऑर्बिट कर रहा है और वह तारे से निकलने वाले लाइट की डेंसिटी में बदलाव कर रहा है और यह ऑर्बिट में अलग-अलग जगह पर अपीयर हो रहा है। इसके कारण वहां पर पुलिंग इफेक्ट दिखाई दे रहा था और यह होता है टाइडल डिस्टॉर्शन के कारण। तो यहां पर जानने वाली यह बात है कि टाइडल डिस्टॉर्शन इफेक्ट क्या होता है। तो देखिए, जब कहीं पर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग ग्रेविटी होती है तो वह अपने नज़दीक के तारों को खींचती है, इससे तारों के आकार में परिवर्तन होता है, इसी को टाइडल डिस्टॉर्शन इफेक्ट कहते हैं। तो इस इफेक्ट से वैज्ञानिकों की यह समझने में आसानी हुई कि उस विशालकाय तारे के साथ जो ऑर्बिट कर रहा है वह एक छोटा ब्लैक होल है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe this channel.